लेटेस्ट नियूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले कपिल शर्मा का नया शो फिया मिली टाइम विद कपिल शुरू हुआ है तभी से इसे लेकर कुछ ना कुछ नया विवाद सामने आता जा रहा है 25 मार्च को इस शो का पहला एपिसोड ओने यर हुआ जिसके बाद फैंज से लेकर क्रिटिक्स तक ने नई बोतल में पुरानी शराब बताया वही पुराने जोक्स और क्यारेक्टर के साथ सामने आए कपिल के शो में दर्शकों को कुछ भी नया नहीं मिला इसलिए सोशल मीडिया पर भी उनकी शो की काफी खेचाई हुई दर्सल कपिल के शो को लेकर असली विवाद पहले एपिसोड के साथ ही शुरू हो गया पहले बागी दो के टीम फिर रानी मुखर जी के साथ शूट नहीं हो पाया रानी मुखर जी की टीम सेट पर कपिल का इंतदार करती रही लेकिन शूटिंग के दिन कपिल सेट पर पहुँचे ही नहीं अपनी इस गलती पर कपिल ने कोई माफी भी नहीं मांगी जैसा की हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि कपिल के हर दिन के शूट की कीमत लाखों में होती है ऐसे में शूट का कैंसल होना मतलब चानल को बड़ा नुकसान होना है ऐसे में अगर कपिल का शो अफेर होता है तो कपू शर्मा के फ्यांस के लिए यह बुरी खबर होगी इधर कपिल के दुश्मन बने दोस्त सुनील ग्रोवर भी शो लेकर लोट रहे हैं शिल्पा शिंदे के साथ नए शो की शूटिंग शुरू कर दी है